आपने कहा जब से नरेंद्र मोदी की सरकार बनी इन्होंने अरविंद केजरीवाल की शक्तियाँ छीन ली दिल्ली में काम करने की, नपुंसक सरकार बना दी। शक्तियाँ आपके पास थी कब? दिल्ली की सरकार में हमेशा से अफसरशाही एलजी के पास रही। यह सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आपको मिली थी पहली बार। इससे पहले दिल्ली में जितने मुख्यमंत्री रहे, पंद्रह साल शीला दीक्षित, उससे पहले बीजेपी के तीन मुख्यमंत्री रहे, तीनों के तीनों ने और शीला दीक्षित जी ने ऐसे ही काम किया।
देखिए, शीला दीक्षित जी के पास जितनी शक्तियाँ थी उनकी सरकार के पास, उतनी शक्तियाँ आप हमें दे दीजिए, फिर देखिए हम क्या सरकार चलाते हैं। उनके पास केवल अफसरशाही की ट्रांसफर पोस्टिंग की शक्ति नहीं थी, इसके साथ साथ एंटी करप्शन ब्रांच जो है एसीबी, उसकी शक्तियाँ भी थी। और आपने देखा था उनचास दिन की जब हमारी पहली सरकार बनी थी, अल्पमत की सरकार, उस सरकार में अरविंद केजरीवाल जी के पास तमाम शक्तियाँ थी। एंटी करप्शन ब्रांच का इस्तेमाल कर कर इस देश के कई बड़े नेताओं पर अरविंद केजरीवाल जी ने एफआईआर दर्ज करी थी भ्रष्टाचार की। आज तक उन लोगों के हाथ पाँव कांपते हैं अरविंद केजरीवाल का नाम सुन के, क्योंकि वो सारी एंटी करप्शन ब्रांच और शक्तियाँ छीन ली गई और वो एफ I F I R जो थी उन्हें ठंडे बस्ते में डाल दिया गया।
हुआ क्या उन एफआईआर का हुआ क्या? चलिए पीछे की बात बात आप छोड़िए, क्योंकि वो तो जो हो गया हो गया।
तो मैं बस अंत में इतना कहूँगा सौरभ भाई, ये जो शक्तियों की लड़ाई है, ये कोई शक्तियाँ पाकर हमने कोई अपने लिए जमीन, जेवरात, संपत्ति तो बनानी नहीं है।
हाँ, बीजेपी के लोग ये कह रहे हैं कि उस फैसले में खुद लिखा हुआ है कि आप चाहें तो कानून बना सकते हैं, ऑर्डिनेंस लिया है।
ये, ये ऑर्डिनेंस सौरभ भाई तीन तरीके से गलत है। पहला है कि ये देश के संघीय ढांचे पे प्रहार है। संघीय ढांचा क्या होता है कि राज्यों में जो सरकारें हैं वो राज्य के काम करेंगी, केंद्र में जो सरकारें हैं वो देश का काम करेंगी।
दिल्ली फुल स्टेट नहीं है।
मैं आ रहा हूं उस पे, उस पे आ रहा हूं। आज जो राज्यों की सरकारें हैं उन्हें पूरे काम करने का एक दायरा दिया गया है। हम ये नहीं कह रहे कि राज्य सरकारें आज विदेश नीति क्या होगी इस पे फैसले लेगी। राज्य सरकारें नहीं ले सकती, ना उत्तर प्रदेश की सरकार, ना दिल्ली की सरकार, ना राजस्थान की सरकार। लेकिन उस राज्य के अंदर कैसी शिक्षा हो, कैसा स्वास्थ्य हो, कैसा इलाज हो, ये सारी जो चीजें हैं वो राज्य की सरकारें तय करती हैं। संघीय ढांचा है। ये ऑर्डिनेंस सबसे पहले देश के संघीय ढांचे पे प्रहार है और कहा गया कि अगर आपकी गैर भाजपा सरकार है तो संघीय ढांचे हमारे लिए कुछ मायने नहीं रखता, हम आपकी सारी शक्तियाँ खींच लेंगे। दूसरा प्रहार ये ऑर्डिनेंस का लोकतंत्र पे है। कैसे है? लोकतंत्र में, जनतंत्र में जनता वोट देके अपनी सरकार चुनती है। सरकार जनता जो चुनती है वो सरकार नेता चलाते हैं, मंत्री चलाते हैं। अगर मंत्रियों से सारी शक्ति ले लोगे, यानी कि जनता के वोट से सारी शक्ति ले लोगे, तो फिर तो लोकतंत्र का कोई मतलब ही नहीं। तो दूसरा प्रहार ये देश के लोकतंत्र पे है। और तीसरा प्रहार ये ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट पर है, न्यायपालिका पे, न्याय के सबसे बड़े मंदिर देश के सुप्रीम कोर्ट पर है। पाँच शून्य की फैसले के बाद यूनैनिमस सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को आठ दिन में पलट कर आज मुझे लगता है ये, ये पूरी लड़ाई केंद्र बनाम केजरीवाल या मोदी बनाम केजरीवाल नहीं, ये केंद्र बनाम सुप्रीम कोर्ट बन गई है, ये सुप्रीम कोर्ट पर प्रहार।
आप इसको ऐसे क्यों प्रोजेक्ट करना चाहते हैं? आप केंद्र और सुप्रीम कोर्ट को क्यों आमने सामने खड़ा दिखाना चाहते हैं? क्या केंद्र के पास, मैं उसी पर आ रहा हूं बार बार, मैं इसके, मैं उस बहस में आप, वो आपका पॉइंट है, आप रखिए कि भाई आपको क्या दिक्कत होती है जब आपके पास ये शक्तियां नहीं होती और सुप्रीम कोर्ट ने आपको शक्तियां दी, बात ठीक है, लेकिन क्या लीगली कानूनी तौर पर संवैधानिक ढांचे के अंदर केंद्र के पास अधिकार है या नहीं कि वो ऑर्डिनेंस ला सके? तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवहेलना कैसे हो गई या, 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 या टकरार, तकरार कैसे हो गई?
अच्छा सवाल है, दो बिंदु हैं और थोड़ा कानूनी दांव-पेच से समझाना चाहूंगा। पहली चीज तो यह है कि आज कोई अध्यादेश लाकर, यानी कि ऑर्डिनेंस लाकर, या कोई कानून या बिल लाकर आप देश के संविधान को नहीं बदल सकते। दो चीजें हैं इधर, एक है संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन और एक है बिल या अध्यादेश यानी कि लेजिस्लेशन। एक लेजिस्लेशन कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं बदल सकता, संविधान को बदलना है तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लानी पड़ेगी।
इसमें, इसमें कहां कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो रहा है?
मैं आ रहा हूं, बिल्कुल मैं वही कह रहा हूं। इस लेजिस्लेशन या इस ऑर्डिनेंस के जरिए आज देश के संविधान को बदलने की कोशिश की जा रही है। कैसे करी जा रही है? संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर ये कहता है कि चुनी हुई सरकार के पास सारी शक्तियां हैं। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को कोई नहीं बदल सकता। इस बिल को लाकर चोर दरवाजे से संविधान को बदलने की कोशिश की जा रही है, ये कानूनी नहीं, नहीं सुप्रीम कोर्ट में तो सु, सु, बिल्कुल करी, बिल्कुल करी।
अरे राघव जी देखिए, राघव जी अब आप वो बातें कह रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने भी नहीं कही। सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर की बात नहीं की अपनी जजमेंट में। सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, सुप्रीम कोर्ट ने ये, सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा चुनी हुई सरकार के पास अफसरशाही के ऊपर अधिकार होना चाहिए।
क्या आपने पढ़ा वो सौ पन्नों का जजमेंट? मैंने पढ़ा है। ये भी कहा, ये भी कहा कि free and fair elections, democracy और इलेक्टेड गवर्नमेंट्स की शक्तियां, ये बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो केशवानंदा भारती सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट, जो लैंडमार्क जजमेंट था, उसके तहत हैं और इससे कोई भी छेड़छाड़ होगी तो वो गैर कानूनी होगी।
जी। आप तो सुप्रीम कोर्ट भी नहीं गए, आपने तो, आपने तो सुप्रीम कोर्ट ने भी नहीं पिटीशन लगाई अभी तक।
जाएंगे। अच्छा सवाल। अब आप देखिए इनकी नीयत में खोट भाजपा की। आज जिस दिन ये निर्णय आता है, अगर ऑर्डिनेंस लाकर हमसे शक्तियां छीननी थी फिर से, तो अगले दिन ले आते ऑर्डिनेंस, दो दिन बाद ले आते। जिस दिन सुप्रीम कोर्ट की समर वेकेशन यानी कि गर्मियों की दो महीने की छुट्टियों की शुरुआत हुई, उस दिन शाम को 10 बजे यह ऑर्डिनेंस जारी किया जाता है, ताकि सुप्रीम कोर्ट बंद हो गया, अब कोई सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटा सकता।
सुप्रीम कोर्ट पे ताला नहीं लगा राघव जी, मैंने तो ये, ये सवाल मुझे मालूम था आप ये कहेंगे, मैंने क्रॉस चेक किया हमारे जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं जो सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, उन्होंने कहा वहां बेंच बैठती है, समर, समर वेकेशन में वेकेशन बेंच बैठती है ना, तो आप जाइए ना वहां पर, आप, आप गए नहीं,
नहीं, वो वेकेशन बेंच, वेकेशन बेंच जो होती है, सौरभ जी थोड़ा आप किसी वकील से पूछिएगा, जो सुप्रीम कोर्ट की वेकेशन बेंच होती है वो आपातकालीन मैटर सुनती है। मान लीजिए, मैं, मैं आपको बताता हूं कि नहीं, नहीं, आपको उदाहरण देता हूं मैं।
इमरजेंसी मैटर है ना आपके लिए तो।
मान लीजिए कि आज ही का मैं आपको उदाहरण दे रहा हूं, हमारे मंत्री सत्येंद्र जैन जी जो आज अस्पताल में भर्ती हैं, जिंदगी मौत की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके लिए इंटरिम बेल लेनी थी मेडिकल ग्राउंड्स पे। इस प्रकार के इमरजेंसी मैटर वेकेशन बेंच सुनता है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।